भारत धर्म नीती और संस्कृति की धरोहर से सुसंचित ये देश सोनी की चड़िया के नाम से जाना जाता था इस मिट्टी का इतिहास जितना पुराना है उतना ही रोमांचिक भी उसी ही तिहास की कुछ पन्नों से हमारी कहानी शुरू होती है समय है आज से लगभग पाँच सो साल पहने है भारत भूमी पर एक के बाद एक विदेशी कदम पड़ रही थी लक्ष सिर्फ एक था भारत पर इसके वैभव पर आदी पत्य पूरे संसार को शांती का पाठ पढ़ाने वाली ये भूमी अब निर्दई आकरमणों का रंग मंच मंच चुकी लेकिन ये देश चाहे कितना भी जगजोर दिया गया हो तूटा कभी नहीं इस काल में भी एक प्रांध ऐसा था जिसने आकरमणकारियों के सामने हर बलिदान देना स्विकारा किन्तु परादीन ता नहीं वीर्दा की मिसाल काइम करता ये प्रदेश राजपुताना था लेकिन ऐसी अभूतपूर वीर्दा के बावजूर आखिर लड़ाई राजपूर टुकडियों और विदेशों की भारी सेनाव के बीच थी इस भूमी का दमकता सूरज अस्तपोता नजर आ रहा था तभी काल और नियत के आशिरवाद से एक अवदार ने चन मिल लिया महाराण प्रधाप रंद तू उबालसा सक्त है तू ठालसा भारत कहे वीरसा मेरा पुत्र प्रताप है प्रजंड तू अखंड तू सूर्य साथी ताप है मात्र भूमी गर्व करें मेरा पुत्र प्रताप है चड़ा रग्त का दीका है मिट्टी तो माये माले ये देश भर्त का मोल है जो मेवाडी राणा जाने सुन साहस इस भूत का देश का खणखण है ये का है जै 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 जिसकी जैका प्रताप है एक लिंग का कहें जिसे आमका बरता अब है फीरों के साहस की जो हुंका बरता अब है जै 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 जिसकी जै का बरता अब है बरता अब है बरता अब है जा बरता को लिवा लाओ महारानीसा बाओजी राज तो महल में है कोनी वो तो कहके गए है कि आपके पूजा के लिए कमल के फूल लेकर आएंगे कमल के फूल? रतिज्या है चंद्र तरई, सूरज तरई, तरई सकल संसार पर जो मुख से एक्षत्री कहें वो कैसे तरजार? हुआर प्रताप सच्चेक शत्रीय है हमारी पूजा सही मुहरतवर और उन्ही के लाइब खुलों से ही ही कर तरदाएंगे ञाएंगे झांगे कर लो कर को अधर भूह कर दो तरड़ रहा है कर दो अब्टार बूछे ऑो ठाम cracked करेकर दो चार चार गार फ्रूब टीड़ चुराम लगा टॉजा लड़ कहा लुगा है लगा है लगा कर दोरो लगा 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 है लगा लगा लगव लगिवर फक्रम लगा है आले भी कि अपचा रॉआ याले रेली एंदी सा बावजी राज, आपा क्या कर रहे, आपको भेह नहीं लग रहा, सोम, भेह हमें क्यों लगेगा, जैबीर तो ये मगर मौच हो रहा है हमसे, देखो, पानी से भार भी नहीं निकल रहे, परंटू बावजी राज, आपा गए क्यों, अब ये पुष्प यही इस सरोवर में थे तो हम क्या करते सोम? अब नीचे भी आजाये ना बावजी राज, आपे है, हमने आपको कितनी बार का आया तो, कि हमें परताप बुलाया करिए, आप हमें अपना मित्र नहीं मानते, मित्र तो आप है बावजी राज, रेकें मेवार के भावी राजा भी तो है आप, तो क्या राजा मित्र नहीं होते राजा भी मित्र होते हैं सोम और हम तुम्हारे मित्र है अच्छा सोम अब हमें महल की और भागना होगा यह पुष्प मासा की विशेश पूजा के लिए है और आप जानते हो ना सोम चाहे सूरज और चंदर अपनी दिशा बदल दे तो मासा क पूजा का महरत कभी टन नहीं सटता चलते हैं बाउजी राज तुनिये तो रानी सा बाउजी राजे अब तक प्रताप आच चुके ल ग्रह बदाप है एक लिबी का कहें जिसे आवतंपर ब्रताप है भीरों के सा हस्की जो हम का ब्रताप है जै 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 जसकी जैगा ब्रताप है टटी का माम का से छिवतार कूल दीपकव बन है कर दो कर दो कर दो प्रता हमारा आशिश तो सदेव आपके साथ रहता है लेकिन आपको ऐसा बनना है कि सारी प्रजा, सारा देश आपको आशिद बात दे तो फिर मासा, आप हमें वही कता सुनाईए न, जो हमें सबसे ज्यादा भाती है ये सिर्फ कता नहीं कुवर जी, ये आपके पूर्वजों की वो परंपरा है जिसे आप आगे ले जाएंगे जी मासा, आपसे हमारे परंपरतापी पूर्वजों के बारे में सुनना हमें बहुत ज्यादा भाता है मासा इसलिए हम इनकी बाते बार-बार सुनना चाहते हैं इसे उत्साह को आपको निरंतर वीरता में बदलना होगा प्रताप आपकी रगों में रख तो इन महाबलियों का है लेकिन उस रख के इस राजवन्ष के योग भी बनना होगा मासा हम बेंकी तरह वीर बढ़ना चाहते हमारे पूर्वज बपा रावर्ड राना हमीर राना खुमबा राना सांगा मासा यह सब हमें अपने आशिर्वात से अपने ज़स्ता महाबल्शाली बनाएंगे क्यों नहीं कुबर जी अगर आप इनके जीवन से शिक्षा ले तो आप इनहीं के समान प्रतापी बनेंगे नीव रखी मेवाड की तो वो बापा कहलाएं एक उनकी हुंकार भर से थे दुश्मन थजराएं करदी शुरू राना हमेर ने रानाओ की कहानी शूरवीर और पराक्रमी थे वो महाबलिदान को राना कुम्भा ने स्विकारी बस एक लिंग की छाया राजवन्ष ने स्वयम को कभी पराधिन न पाया फिर आया वो महावीर जो युद्भूमी का सेंग था एक हाथ और एक आँख फिर भी निश्चय का अडिक था तहे पर खाए अस्ती खाव बढ़ते रहे वो आगे नह ये सारे मर्यादा पुर्शुत्तम राम जी के वंशज होने के अधिकारी थे आपको भी धर्म और कर्म दोनों से इनका उत्तरा अधिकारी बनना होगा मसा हम आपको वचन देखें एसा ही होगा आए अपने दाजे राज का भी आशिरवाद लेजे प्रताप शत्रिय धर्म पालन के शिक्षा आपको इनही के जीवन से लेनी है प्रणाम स्विकार करे पूजनिय राजिरवाद हुआ प्रणाम स्विकार के श्रणा में उनका सू हुआ पूलादा उनका बनताइ यंथरो स्विक झाल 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 आप आप तो मैं बताइए औसे दाजी राज किसले 40 दिनों से किसले पुजा कर रहे है कुछ राना जी के मन की बाद तो राना जी ही जानते हैं लेकिन आपके दाजिराज जो करते हैं, वो देश के हित के लिए होता है। राणा जी एक लिंग जी का महा कथिं द्रत करने हैं प्रता। अवश्य ही उनके मन में कोई बड़ा उद्देश्य होगा। उस बड़े उद्देश को पूर्णे करने में हम भी हिस्सा लेगे माता। इसी भी उद्देश में हिस्सा लेने पूर्व। तुम्ही स्वयन को उस उद्देश्य ही को योग्य बनाना होगा प्रता। आपका पुत्र ये तिहां से तलवार उठाकर अभी अपनी रुपका किपी कर देगा माता। प्रता रुख जाए। इस तलवार को आप अभी नहीं उठा सकते। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं मासा। आपको हमने इस तलवार के बारे में इतना बताया। फिर भी ये प्रश्न कुमर जी पर मासा। ये कोई साधारन तलवार नहीं है प्रता। इस राजवंश का गौरव चुन्य है। इसे उठाने वाले को नियती स्वयम चुन्ती है। आप यूही इससे नहीं खेर सकते। याद रखिए। तो क्या मासा। नियती ने हमें इस तलवार को उठाने के लिए चुना ही नहीं। अगर आपने वो सारे गुन है। देश प्रिंग, पराक्रम, त्याव। जिनके लिए पूरा देश आपके पीछे अपना सर्वसों लटाने के लिए तयार हो जाए। तो प्रताप, नियती इस तलवार के लिए आपका चैन करेगी। चुकि एक बार आपने इसे उठा लिया, तो अपने दाईत्व से पीछे नहीं हट सकते। ये तलवार एक प्रण है। एक प्रतिज्या है। और ये प्रण। जिस दिन आपके रिदे में इस देश की रक्षा करने का सच्चा प्रण आजाएगा। उस दिन राम जी की कृपा से ये तलवार स्वयम आपके हाथों में आजाएगी। दूसरा पहर हो गया है प्रताप। आपकी छोटी माँ आपको धून रही होंगी। चाहिए, जो आग्या मसा। महराज, हमारी एक लिंगजी से बस यही प्राटता है। कि मेवार की अधिनता से जो पीड़ा आपको हो रही है, वो जल्द ही समाप्त हो। जो संकल्फ आपने लिया है, वो अवर्षे पूरा हो। वो जो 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 अवर्षे को पूरा हो। उजएसर! अवकम हम रिद्ट्यू को गले लगा लेंगे लेकिन आतम समर पर नहीं करेंगे। तो क्या हुआ अगर वो चालिस हजार हैं और हम मात्र हजार। वोकम हम सब साका के लिए तयार हैं, तूट पड़ेंगे उन पर, हमारा एक-एक योद्धा, उनके दस-दस पर भारी पड़ेगा, सबी छत्राणिया जोहर के लिए तयार है, महराज, किवला बादेश दीजे, एक-एक को कट डालेंगा, महराज, और क्या दीजे? झाले जोहर, आटे लिए धथजे रिएक Shi richer, 67 को झाले हैं, जोहर के लिए तव महरा एक-एक को धगरेब। कि जुआ dictator के पर एक-एक के लिए को कि यह तकि लिए क को य। आत्म समर्पन हम आत्म समर्पन करेंगे यह आप क्या कह रहे हैं होकम राज पुताना में आत्म समर्पन कैसे संभाफ है हम मर जाएंगे कद जाएंगे हम होकम यही चाहता है शत्रू कि वपा रावल की पूरी शाखा ही समाथ हो जाए आप सबको क्या लगता है कि हम अपना शत्रिय धर्म भूल गए हैं राजपू धर्म से अवगत हैं हम हस्ते हस्ते मात्रभूईं पर प्राण लुटाने की शिक्षा हमने भी प्राप्त की है लिकिन अभी हम जो कह रहे हैं वो मेवाड के हित में वेवाड पर लगे अतीत के घाव अब तक भरे नहीं हैं हमारे इश्द देव एक लिंग नाची ने भी संसार की भलाई के लिए हला हल्पियत अगवान श्री किष्ण का एक नाम रंचोड भी है इसी तरह ये भी सत्य है कि कोई भी युद्ध केवल जोश से ही नहीं होश से भी जीता जाता है सही समय और सही तैयारी के साथ हम अपने शत्रों को पराजे का मुँ अवश्य दिखाएंगे लेकिन आज आज परिस्थिती अनुकूल नहीं है चित तोड के किले की ये चाबी आज भलही शेर्शा के हाथों में ती जा रही है लेकिन अपने परंप्रतापी पुर्वजों का वंशज मैं महराणा अउदे सिंग ये प्रंड लेता है कि जब तक मैवार की सोतंतरता का ये चिन अपने शत्रों से वापस नहीं ले लेता तब तक चैन से नहीं बैच बैच ये प्रतिग्या है मेरी पुरोहीची क्या एक लिंगनाज जी चाहते हैं कि मैं अपनी धर्टी पर लगे कलंग को मिटा सकूं भागाउब रामः परफी पागाउब एक लिंगनाज जी महराज की यहीची तो बताए पुरोहीची कब है वो शुब महूरत महराज कल जब आप अपने वरत के उध्यापन के लिए यहां पधारे कि तब एक लिंग नाथ दिस्वें शुब मुहुर्द का संकेत करें जयो जय को महल में जाकर सुचित कर दिजे कि हम जल्दी वहां पर पधारने वाले हैं जय आग क्या दें पुरोहिची रावची होकुम एक आप ही हैं जिन पर हमें सौयम से ज़्यादा भरोसा है सभी सामनतों तक ये सूचना पहुचा दीजिए कि कल हम उनसे इसी स्थान पर मिलेंगे लेकिन ध्यान रहे ये सूचना गुप्त है और हाँ इस बात की कानो कान खबरों वो शम्स खान तक नहीं पहुचनी चाहिए वो आदमी नहीं अजकर है ये क्या दिखा रहे हो नाच मुझे तो लगा था कि लडाई होगी अच्छा मुझे तरह याद दिलाओ वो कौन थे दोनों जिनोंने गडरिये को और उसकी बक्रियों को मेरे यानि शम्स खान के खेमे में आने दिया था हाँ तुम बताओ तुम बताओ अच्छा छोड़ो तुम सब बताओ बताओ वो मवेशी सीधे उदाय सिंग के किले से आये थे बाईजर सवारे के में माई इतनी इसद तो कभी तुमने मुझे भी नहीं दी तो जायास है इस बात पे हमें गुसा आ गया और अब जब गुसा आई गया तुम दाना को मरना पड़ेगा माफी चाहूंगा थाय मजा ही नहीं आ रहा था बहुत बेकार सी लड़ाई थी और इमान से कहिएगा मजा आपको भी नहीं आ रहा होगा नहीं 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 मजा तु आए जंते करो उदाहसीन के साथ जब एक एक करके उसके पूरे खानमाद को इन्ही हादों से खातब करो यह क्या इतनी पत्ली हमारे प्रताब को गाड़ी दाल पसंद है यह दाल देखके तो कहेगा चोटी मा हमसे तो यह दाल नहीं कहाई जाएगी इसे गाड़ी कर दो हमारे प्रताब के सामने सारी मिठाईया फीकी परचाती है इस खीर में थोड़ी खांड और दाल दीजे फिर हमारे प्रताब को भाएगी छोटी माता सब अच्छा तो है आप इसे रहने दीजे और चलिए चल कर आराम किजी चलिए आप आगे कोई प्रताब आज हमने आपकी मन पसंद खीर अपने हाथों से बनाई है जोटी माता आज अपने पिर हमारे लिए प्रताप आपने भले हमारी गोग से जनम ना लिया हूँ पर आप हमारी पहली संतान हैं आएए रानी सा यह इमली अहीं मिली है बस कैरिया कहीं न मिली इस समय कोई बात नहीं इमली रख दो इमली से ही काम चला लेंगे चोटी मासा आपको कैरिया चाहिए चाहिए थी पर अब इमली है ना चोटी मासा आपका मन कैरिया खाने को है तो आप इमली क्यों खाएंगी आप ठेरिये हम अभी कैरिया रेंगे प्रताप इसकी कोई आवश्यक्ता नहीं है अब हमने तो कह दिया चोटी मासा और अब हमें शब्दों का मान तो रखना ही होगा ना चलते हैं हम तो हर जगर ढूनके हैं बाउजी राज हम अगर ऐसा कोई स्थान है तो महरानी सज्जा बाई जी को अवश्यक्ता होगा चोटी मासा हम पलक जपकते ही वापस है प्रताप आपका भोजन बाउजी राज का आपके प्रतिस्निह अद्बूत खेराने साथ कोई प्रताप की हर बात अद्बूत है उनके जैसा आज्यकारी सहासी पुत्र हर मा का सपना है नीबू का अचार है आनन्द ही आ गया कुवर शक्ती ये क्या किया आपने आपने इस्थान को रंभू भू भी समझ लिया है हमारा सारा अचार नश्ड कर दिया अब हम क्या करेंगे आपको बता है ना आपकी मासा को अचार से किता प्रेम है सिप्या करके अपनी तलवार इन बढ़नियों से दूर रखिये मा आप समझ ने रही हैं दाजी राज अपने चालीस दिनों के व्रत के बाद महल में वापस आ रहे हैं और हम उन्हें दिखाना चाहते हैं इस तलवार बाजी में उन प्रताप से कहीं अच्छे हैं जब तक उनकी शिक्षा शिरो होगी तब तक तो हम तलवार बाजी में उनसे कहीं ज्यादा आगे निकल चुके होंगे प्रणाम मंजली मासा चिक्षुक जी उखुर प्रताप कैसे हो भाई शक्षी है ठीक हूँ दादाबाई अरे यह अपने तलवार केशी पकड़ रखी है इसे यू नहीं यो पकड़ते हैं अच्छा बिना शिक्षा के अपनी ये भी सीखिया आप आई सकती हमने दाजी आज को अब्ध्यास करते समय देखा है यह देखिए अगर आम इसे ऐसे पकड़ते हैं तो बल ज्यादा मिलता ये लिज़े अरे मंजली मासा क्या आप हमें बता सकती है आपर केरिया कहा मिलेगी क्या बात है कुवर प्रता आज आपको केरी खाने की इच्छा के हो रही है नहीं मंजली मासा हम छोटी मासा के लिए केरिया डूल रहे है क्या बात है कुवर प्रता आपकी छोटी मासा के म बात के निकल देख और आपे पूरी करने के चाली है ना बताया ना मंजली मासा कहां मिलेगी केरिया अरे हाँ एक व्रिक्ष है आम का जिस पे केरिया लगी होंगी हमारे कक्ष से भी दिखता है पिछली पूर्णिमा जब आम मंदर से पूजा करके लोट रही थी तब हमारी दुष्टी उस व्रिक्ष पे पड़ी थी अरे वाँ अब तक तो केरिया आ भी चुक्यूंगी हाँ हां मंजली मासा किन तो पेडा कि रहे का च्शाबने के अंदर थन्यवाद मंजली मासा हम अभी माँ आइज जा और नहीं पड़ता आप आने जा सकते स्फुदे अफगानों के च्शाबनी में प्रवेश दिया वढशित ए अपनी शितर है हिए मंजली मासा हम चुपचाप क से अमारी भूमी ले लिए तो क्या हम उनसे का कहरी भी निले सकते हैं चलता हूं वासा हुआ है हुआ है हुआ हमने उदेश सिंग के हर हरकत पर नज़र अखी हुई है और आप बिल्कुल फिकर मत करें हमें फिक्रस बात की है कि वो घड़ी कब आएगी जब उदेश सिंग हमारी शान में कोई गुस्ताखी करें और उसकी गुस्ताखी के एवज में हम खुशी-खुशी देट खर दें उसके पूरे खांदान का नमों निशान बिठा देंगे येखब प्रावी करें येट पना evidence टीकिया फिर्ष बिलकुल